Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं प्रोफेसर NILESH ANANDWANI और यह है मेरा यूट्यूब चैनल BIOLOGYWALLAHNILESHANANDWANI। आज मैं आप लोगों को एक टू मिनट की एनिमेटेड वीडियो एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, मेरी खुद की वॉइस ओवर में। और ये वीडियो के लिए मैं thanks कहना चाहूँगा YOURGENOME channel को, जिन्होंने ऐसे स्टैंडर्ड एनिमेटेड वीडियोस पब्लिश की हुई है, अपलोड की हुई यूट्यूब चैनल पे। मैं इस वीडियो को क्रेडिट देना चाहूँगा YOURGENOME channel को, क्योंकि इन्होंने ये वीडियो, अ, वहाँ पे अपलोड की हुई। इस वीडियो को मैं मेरी खुद की वॉइस ओवर में आपके सामने एक्सप्लेन करूँगा। तो ये है चैनल YOURGENOME। अगर आपको ऐसे एनिमेटेड वीडियो देखने हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैंने भी सब्सक्राइब किया हुआ है। चलिए गाइस, अब हम स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये हमारी एक लिविंग सेल है। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि protein synthesis होता क्या है। तो हमारी बॉडी में जितने भी protein होते हैं, जैसे हीमोग्लोबिन, मायोग्लोबिन, इंसुलिन, एंजाइम, आ, जितने भी ऐसे protein हो, जैसे इलास्टिन है, कॉन्ट्रैक्टाइल protein, एक्टिन, मायोसिन, ये जो protein होते हैं, तो जितने भी protein है हमारी बॉडी में वो protein synthesis नाम की प्रोसेस से तैयार होते हैं। और protein synthesis दो स्टेप में डिवाइड होती है, एक होती है transcription और एक होती है translation. transcription का मतलब होता है जब हमारा mRNA dna molecule के बीच में से तैयार होता है, उसे हम कहते हैं transcription. और जब mRNA molecule tRNA molecule के साथ बाइंड होता है और rRNA मॉलिक्यूल, ये तीनों मिला के protein को प्रिपेयर करते हैं, उसे हम कहते हैं translation. तो आइए चलिए डिटेल में स्टार्ट करते हैं। सो ये देखिए, तो ये है हमारे सामने, ये है हमारे सामने एक लिविंग सेल। अब लिविंग सेल में हमें जर्नी देखनी है, dna से protein कैसे प्रिपेयर होता है। अब हम चलते हैं सेल के अंदर और उनके कंपार्टमेंट में। तो ये सारे उनके काफ़ी सारे कंपार्टमेंट है। अब हम न्यूक्लियस के अंदर चलते हैं। तो ये देखिए न्यूक्लियस, जब हम न्यूक्लियस के बिल्कुल अंदर जाते हैं तो अब हमारे सामने क्रोमोसोम आता है, सेंटर पे सेंट्रोमियर और ये है उनके क्रोमेटिन। अगर आप इस क्रोमेटिन फाइबर को स्ट्रेच करते हैं तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे dna है जो कि हिस्टोन protein के ऊपर रैप्ट किया हुआ है, और dna के सेगमेंट्स को हम कहते हैं जीन्स। dna के सेगमेंट्स को हम कहते हैं जीन। अब हम देखते हैं कि protein synthesis में पहली स्टेप transcription कैसे होती है। तो आप देख रहे हो ये, ये वाला जो है dna. अब हम dna के बिल्कुल सेंटर में से हम क्या प्रिपेयर करेंगे, mRNA प्रिपेयर करेंगे। और जब dna के सेंटर में से mRNA प्रिपेयर होता है तो उस वाली प्रोसेस को हम कहते हैं transcription. आप उसे दो डेफिनेशन दे सकते हो। पहली definition, formation of mRNA on the DNA strand is called transcription. Second definition, copy of information from DNA to mRNA is called transcription. आप dna में से mRNA को कॉपी करके दे दो मैसेज, उसे हम कहेंगे transcription. या तो mRNA मॉलिक्यूल में से, सॉरी, dna मॉलिक्यूल में से mRNA मॉलिक्यूल का सिंथेसिस होना, उसे हम कहेंगे transcription. अब ये जो dna में से हम mRNA मॉलिक्यूल प्रिपेयर करते हैं, उसके लिए हमें एक एंजाइम की जरूरत होती है जिसे हम कहते हैं rna पॉलीमरेज। तो आगे देखिए, तो ये वाली आ गई rna पॉलीमरेज। rna पॉलीमरेज यहाँ पे dna को सेपरेट कर रही है और dna को सेपरेट करने के बाद उनके बीच में नाइट्रोजन बेसेस को ऐड करती जा रही है। ये देखिए ए यू जी, ए यू जी ये फर्स्ट वाला codon होता है जिसे हम कहते हैं मिथियोनिन, स्टार्ट codon मिथियोनिन। और जैसे जैसे नाइट्रोजन बेसेस ऐड होते जाते हैं यहाँ पर हमारी mRNA मॉलिक्यूल तैयार हो गई। ये है mRNA molecule, messenger ribonucleic acid. अब ये जो मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड है ये न्यूक्लियस से बाहर निकल के साइटोप्लाज्म में आ जाएगा। किसमें? यूकैरियोटिक सेल में, क्योंकि यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस होता है और प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस होता ही नहीं, इसके लिए वो साइटोप्लाज्म में ही रहेगा। तो अब ये जो mRNA मॉलिक्यूल है यहाँ पे एक राइबोसोम के साथ बाइंड होगा और ऊपर से टीआरएनए मॉलिक्यूल आएंगे। कैसे, हम देखते हैं आगे। ये देखिए, ये है हमारा mRNA मॉलिक्यूल। अब mRNA मॉलिक्यूल में से हमने एक पीस कट कर दिया, ये एक वेस्टिजियल पार्ट होता है, आप ट्रांसक्रिप translation में, transcription में पढ़ोगे। ये देखो, ये न्यूक्लियस से बाहर आ गया mRNA, क्योंकि हमें कौन सी प्रोसेस करनी है, अब हम अब हमें translation करना है। तो यहाँ पे राइबोसोम आ जाएगा। ये देखिए, राइबोसोम का लार्ज सब यूनिट है, राइबोसोम का स्मॉल सब यूनिट। राइबोसोम को हम protein फैक्ट्री भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे protein फॉर्म होगा। तो ये देखिए राइबोसोम मतलब rRNA, ये है mRNA और अब ऊपर से टीआरएनए आएगा। तो ये देखिए है टीआरएनए मॉलिक्यूल आ गए। अब आप ये देखिए, टीआरएनए के ऊपर बिल्कुल क्या होता है, अमाइनो एसिड्स होते हैं। टीआरएनए के ऊपर अमाइनो एसिड्स होते हैं और ये अमाइनो एसिड कौन सा अमाइनो एसिड होता है वो कौन डिसाइड करता है, वो mRNA के ऊपर जो इंफॉर्मेशन होती है वो डिसाइड करता है। मान लो mRNA के ऊपर ए यू जी है तो टीआरएनए के ऊपर क्या होगा, ए का अपोजिट यू और जी का अपोजिट सी और टी का अपोजिट क्या, सॉरी ए का अपोजिट यू और सी का अपोजिट क्या होता है जी और यू का अपोजिट क्या होता है ए, क्योंकि mRNA में या तो टीआरएनए में कभी भी टी नहीं आता है, थायमिन नहीं आता है, उसके रिप्लेसमेंट हो जाता है यूरासिल में। तो mRNA मॉलिक्यूल में सबसे पहला codon था ए यू जी और इनके सामने टीआरएनए का मॉलिक्यूल आता है। तो ये टीआरएनए मॉलिक्यूल फर्स्ट वाला है, सेकंड वाला है, ये कोई भी मॉलिक्यूल हो सकता है, ठीक है। तो ये जो टीआरएनए मॉलिक्यूल ये ऑब्वियसली फर्स्ट वाला नहीं है, क्योंकि ये you sorry A U G के सामने ये नहीं आएगा। तो ये टीआरएनए मॉलिक्यूल है। आगे देखते हैं हम। अब ये देखिए आपके सामने टीआरएनए मॉलिक्यूल mRNA के ऊपर कहाँ पेयरिंग कर रहा है। तो ये देखिए ये सेकंड टीआरएनए है, पहला ये वाला था, ये भी सॉरी पहला नहीं है, mRNA मॉलिक्यूल काफी अंदर तक दिखाया हुआ है। और जब mRNA मॉलिक्यूल का स्टार्टिंग में सबसे पहला टीआरएनए मॉलिक्यूल आता वो मिथियोनिन की अपोजिट में आता है, ठीक है। मतलब मिथियोनिन में अगर ए यू जी सीक्वेंस है mRNA में तो उसके सामने होता यू ए सी सीक्वेंस होती। तो ये देखिए mRNA में, mRNA में सी ए सी है तो टी आर एन ए में जी यू जी है, एम, mRNA में ए जी यू है तो टी आर एन ए में यू सी ए है। कभी भी सी के सामने जी आता है और ए के सामने यू आता है, तो ये mRNA मॉलिक्यूल है, ऊपर टी आर एन ए मॉलिक्यूल है और ये वाला जो है राइबोसोम मॉलिक्यूल है। तो एम, एक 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 टी आर एन ए मॉलिक्यूल आप देख रहे हो, एक एक T R N A molecule mRNA के पास, mRNA के साथ पेयर होने के बाद साइड में से निकल जा रहे हैं, लेकिन वो ऊपर क्या छोड़ रहे हैं, ऊपर उनका उनका अमाइनो एसिड छोड़ दे रहे हैं। तो ये जितने भी अमाइनो एसिड आप देख रहे हो एक साथ, ये सभी के सभी अमाइनो एसिड राइबोसोम के अंदर एक चेन बनती जा रही है और इस चेन को हम कहते हैं पॉलीपेप्टाइड चेन, और पॉलीपेप्टाइड चेन का ही दूसरा नाम होता है protein. तो गाइस ये देखिए, ये एक पूरी पॉलीपेप्टाइड चेन है। अब ये चेन एक दूसरे के साथ जॉइंट होने के बाद क्या बन जाएगी, protein. तो ये थी हमारी जर्नी आज के dna to protein. Thank you so much guys. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़, अ, लाइक कर दीजिए। ऑब्वियसली ये वीडियो क्रेडिट तो YOURGENOME को मैं खुद देना चाहूँगा, लेकिन अगर आपको मेरी वॉइस ओवर में ये वीडियो काफ़ी इजी तरीके से समझ गया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much, have a nice day.